दोस्तों, ये वैशाख का महीना चल रहा है और वैशाख जैसे पुण्यदायी महीने में 11 मई को अमावस्या है, जिसको भौमवती अमावस्या कहते हैं। और ये भौमवती अमावस्या का बड़ा ही शुभ संयोग बना है। अब इसको भौमवती अमावस्या कहते हैं क्योंकि ये दिन कर्ज मुक्ति दिलाता है, आर्थिक समृद्धि बढ़ाता है और उपाय जो करते हैं उनका विशेष रूप पर लाभ होता है। देखिए, जब भी अमावस्या तिथि सोमवार को, मंगलवार को, शनिवार को आती है तो ये विशेष संयोग वाली अमावस्या बन जाती है। जब भी सोमवार को अमावस्या आएगी तो उसको हम सोमवती अमावस्या बोलेंगे। शनिवार को आएगी तो शनैश्चरी अमावस्या होती है। मंगलवार को आती है तो भौमवती अमावस्या होती है और तीनों बहुत लाभदायक अमावस्या बन जाती हैं। अब मंगलवार को अमावस्या तिथि है तो ये भौमवती अमावस्या होगी। हनुमान जी का ये दिन होता है और देखिए हनुमान जी का दिन कर्ज मुक्ति के लिए बहुत उत्तम माना जाता है। ऊपर से ये अमावस्या तिथि का आना तो आर्थिक संकटों से छुटकारा दिलाने वाली ये अमावस्या होगी। इस बार की भौमवती अमावस्या के दिन भरणी नक्षत्र रहेगा, सौभाग्य नाम का योग रहेगा। साथ में चंद्रमा भी मंगल की राशि मेष राशि में गोचर करेंगे, जिससे ये दिन और अधिक शुभ बन जाता है। तो अब हम जान लेते हैं कि आप कौन से उपाय हैं जो कर सकते हैं जो आपको सुखी बनाएंगे। भौमवती अमावस्या के दिन 11 मई के दिन आपको सबसे पहले सुबह जल्दी उठना है। जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद जब सूर्य उदय होता है तो सूर्य उदय के समय आपको तांबे के कलश में, तांबे का जो लोटा होता है उसमें एक शुद्ध जल उसमें भरना है और लाल चंदन का पाउडर डालना है। उसके बाद गुड़हल का फूल भी उसी में डाल दें, लाल फूल जो होता है। और सूर्य के जो बारह नाम होते हैं, अगर बारह नाम भी याद नहीं है तो ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करते हुए, उच्चारण करते हुए सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं। ये कार्य आपको करना है। तो आप इन उपायों को करें, निश्चित है कि शीघ्र अतिशीघ्र आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी और आप अपने कर्ज को उतार पाएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।